कोशिश तो वो चाबी है जो हर मुश्किल का ताला खोल सकती है और इस बात को वक्षू भी समझते हैं पांडिया स्टोर के घरवाले और देखिए ये तो हर सिचुएशन का करते हैं फुल ओन सामना लेकिन देखिए यहां पर तो ट्विस्ट खतम ही नहीं होते बार बार कहानी में एक नया ट्विस्ट तो कौन से नय ट्विस्ट का सामना कर रहे हैं यहां पर पांडिया स्टोर के घरवाले लेकर चलते हैं आपको सीधा इनके पास कुरिश और श्वेता की शादी रिशिता की ट्रामे बाजी धरा की भागम भाग स्टार प्लस के सीडियल पांडिया स्टोर में जहां एक तरफ होने वाली है कृश और श्वेता की शादी तो वहीं दूसरी और धरा श्वेता का सच सामने लाने के लिए कर रही है उसके एक्स बॉइफ्रेंड देवेन का पीछा क्योंकि उसके हातों में है घर के जेवर भई यहां तो धरा उसका पीछा नहीं छोड़ेगी लेकिन वहां क्रिश की शादी की रस में शुरू हो चुकी है ऐसे में रावी घूंगट ओड़े धरा बनकर वहां पहुँच गई है वो भी गौतम के साथ लेकिन जैसे ही छोटे भाई की शादी में भाईया भावी के बैठने की बारी आई तर जरा देखें कैसे गौतम पेट दर्द का बहाना कर वहां से भाग निकले और साथ ही पीछी पीछे भाग निकली घूंगट ओड़े रावी भी भई जब तक धरा गौतम आएंगे नहीं तब तक शादी शुरू नहीं होगी ऐसे में श्वेता ने भी तब्यत बिगड़ने का बहाना किया क्यूंकि वो चाहती है कि जल से जल उसकी शादी क्रिश के साथ हो जाए बेचारा क्रिश क्या ही करता उसे मंडप में आना ही पड़ा और फिर शुरू हुआ शादी के मंत्रों का जाप एक एक कर रस में शुरू हो गई और रिशिता रावी ने मिलकर क्रिश और शुरुता का गड़ बंदन भी बांधा लेकिन रिशिता बहत परिशान है कि करे तो क्या करे फिर देखिए कैसे शादी पर ब्रेक लगाने के लिए वो भूक लगने का बहाना करने लगी और शाद दूस लाने का बहाना तो कभी पानी लाने का बहाना शुरू हो गया भाई रिशिता और रावी ने कोशिश तो बहुत की कृष और स्वेता की शादी पर ब्रेक लगाने की लेकिन शादी पर ब्रेक नहीं लगा शुरू हो गए कृष और स्वेता के शादी के फेरे फेरों के बाद बारी आई मांग में सिंदूर भनने की वहाँ पर भी रिशिता ने चाल चली सिंदूर की डिबिया अपने पल्लों में छपा कर लेकिन पंडे जी ने वो भी खोज निकाली यानि रिशिता की कोशिश यहाँ पर भी फेल हो गई वैसे फेल तो धरा की कोशिश भी हो रही है क्योंकि अब तक वो देवेन को पकड़ नहीं पाई उसका पीछा किये जा रही है अब देखना होगा कि क्या वक्त के रहते धरा देवेन को पकड़ कर क्रिश और सभी घरवालों के सामने ला पाएगी या नहीं मुंबै से ब्यूर रिपोर्ट